आज मैं आपको गैस पर ही चंपारण ओहना Handi mutton बनाने का इतना अमेजिंग तरीका बताऊंगी ना, जिसे देखकर आप कहेंगे रिंकू आपने इस रेसिपी को पहले क्यों नहीं शेयर किया।
तो हेलो my lovely friends, मैं हूं रिंकू और स्वागत है आपका मेरे चैनल APNA KITCHEN में। तो फिर देरी किस बात की, चलिए फटाफट से मिलके बनाते हैं इस मजेदार सी रेसिपी को।
तो चंपारण ओहना Handi mutton बनाने के लिए मैंने यहाँ पे देखिए साढ़े सात सौ ग्राम मटन लिया है। मटन के पीसेज मैंने यहाँ पे देखिए ज़्यादातर बोनलेस मटन का यूज़ किया है, हड्डी वाला मैंने बहुत ही कम यूज़ किया है। और मटन के पीसेज ना थोड़े से छोटे साइज़ के करवाइएगा ताकि मटन हमारा फटाफट से कुक हो जाए। यहाँ पे मटन को मैंने चार से पाँच बार पानी से अच्छे से धो लिया है और आप देख सकते हैं मटन हमारा खूब अच्छे से क्लीन हो गया है। तो चलिए मटन को अभी साइड में रखते हैं और फटाफट प्याज को कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने साढ़े सात सौ ग्राम मटन के लिए चार सौ ग्राम प्याज का यूज किया है। प्याज को अच्छे से छिलकर मैंने धो लिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो प्याज को पहले दो भाग में करके ऐसे नहीं कट करेंगे, इस एंगल से कट करेंगे। जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं मैं किस एंगल से प्याज को कट कर रही हूँ, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी प्याज को कट करना है। तो प्याज को इस एंगल से कट करने से क्या होता है, जब हम प्याज को हाथों से मसल कर इनके कलियों को अलग करेंगे तो बड़े ही आराम से इनकी कलियाँ अलग हो जाती हैं, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगता है। और साढ़े सात सौ ग्राम मटन के लिए मैंने चार सौ ग्राम प्याज का इस्तेमाल किया, जैसे मैंने पहले ही आपको बताया था। लेकिन आप चाहें तो अगर आपको प्याज ज़्यादा लगे तो जितना मटन है आपका उतना मतलब उसके आधा आप प्याज की क्वांटिटी कर सकते हैं। जैसे एक किलो मटन के लिए पाँच सौ ग्राम प्याज करें, साढ़े सात सौ ग्राम मटन के लिए अगर आप साढ़े सात सौ ग्राम मटन लिए हैं तो तीन सौ पच्चीस ग्राम प्याज का यूज़ करें। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, प्याज को मैंने कट कर लिया है और इस तरीके से प्याज को मैंने एक बड़ा सा बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है और हाथों से मसल करके ऐसे कलियों को अलग कर लेंगे। ये देखिए, है ना। तो चलिए अभी हम प्याज को साइड में रखते हैं और फटाफट चलते हैं तेल गरम करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे गैस पर मैंने एक पैन चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। तो साढ़े सात सौ ग्राम मटन के लिए मैं यहाँ पे वन फोर्थ कप तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तेल को हम पहले हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म होने देंगे ताकि इसका कच्चा फ्लेवर पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गया, इसमें से धुआं निकलने लगा है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ऐसे ही तेल को छोड़ देंगे ताकि तेल हमारा खूब अच्छे से ठंडा हो जाए। तब तक तो फटाफट बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। इधर मैंने बाईस से पच्चीस छिली हुई लहसुन की कलियां लिया है, सात से आठ हरी मिर्च और दो इंच अदरक को छील करके मैंने धो लिया है और ऐसे पतले पतले लंबाई में स्लाइस कर लिया है ताकि पीसने में सुविधा हो। अब इन तीनों को मिक्सर जार में डाल देंगे और बिना पानी डाले ही पीस करके इस तरीके का दरदरा पेस्ट तैयार करेंगे। ये देखिए, तो ये हमारा अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट रेडी है। अभी इसे साइड में रखेंगे। अब हम क्या करेंगे, मटन को प्याज में इस तरीके से ऐड कर लेंगे। तो ऐसे स्प्रेड कर देंगे प्याज के ऊपर और अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन हरी मिर्च का पिसा हुआ दरदरा पेस्ट। तो ऐसे चम्मच के हेल्प से अदरक लहसुन हरी मिर्च का सारा पेस्ट मतलब पूरा पेस्ट निकाल करके ऐड कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे खड़े मसाले। तो यहाँ पे मैंने छः से सात काली मिर्च के दाने लिए हैं, एक जावित्री के फूल, आधा चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता को मैंने तोड़ कर लिया है, दो इंच दालचीनी का टुकड़ा, चार से पाँच लौंग, चार हरी इलायची या छोटी इलायची, दो काली इलायची या बड़ी इलायची, इन सभी खड़े मसालों को इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही में डाल देंगे ड्राई मसाले। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच डाल देंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच मीट मसाला पाउडर यानी कि मटन मसाला पाउडर। मटन मसाला आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इधर तेल भी ठंडा हो गया है तो इसमें से आधा तेल यहीं पे ऐड कर देंगे और आधा हम बचा कर रखेंगे, बाद में यूज करेंगे। मतलब आधा तेल इसी रेसिपी में हम आगे यूज करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तेल को साइड में रख दिया है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से ऐसे हाथों के हेल्प से मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मसलते हुए मिलाइएगा ताकि मिर्च मसालों का फ्लेवर अच्छे से मटन के अंदर चला भी जाए और मसालों की अच्छी सी मटन के ऊपर कोटिंग हो जाए। तो इस रेसिपी में मटन को मैरिनेट नहीं किया जाता है, बस सभी चीज़ों को मिला करके हांडी में डाल दिया जाता है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मसालों को मैंने मटन के ऊपर अच्छे से कोट कर दिया। अभी हम इसे साइड में रखेंगे और इधर मैंने देखिए एक मिट्टी का हांडी लिया है। अगर आप मिट्टी के हांडी को पहली बार यूज कर रहे हैं तो पहले इसमें एक बार राइस बना लीजिएगा। राइस के स्टार्च से जो मिट्टी का हांडी होता है पक्का हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा सा आटा लिया है, इसे जैसे तैसे गूँथ लेंगे, मतलब नरम ही गूँथेंगे, ज़्यादा कड़क नहीं गूँथेंगे क्योंकि इसे हमें ना हांडी को सील करना है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इस तरीके से नरम आटा लगा ली हूँ। अभी इसे साइड पे रखते हैं। अब हम चलते हैं हांडी की तरफ। तो यहाँ पे जो हमने तेल बचा कर रखा था ना, इसी हांडी में ऐसे ऐड कर लेंगे इसी टाइम। तो जो तेल हमने गर्म किया था तो आधा तेल हमने मटन में ऐड कर लिया है और आधा तेल इस टाइम हमने हांडी में ऐड कर लिया है। तो इस तरीके से हल्के हाथों से हांडी को घुमा देंगे जिससे कि तेल हमारा अच्छे से हांडी में स्प्रेड हो जाए। तो ये हमारा हांडी रेडी है। अब हम क्या करेंगे, जो मटन में हमने मिर्च मसाला लगा कर रखा था सारे मटन को इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, चंपारण मटन तो आपने कई बार बनाकर खाया होगा, एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखना फ्रेंड्स, गारंटी से कहती हूँ सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे और हर बार आप चंपारण मटन ऐसे ही बनाएंगे क्योंकि बहुत अमेजिंग रेसिपी है और बहुत ही आसानी से ये बन जाती है। तो यहाँ पे मैंने सभी मटन को अच्छे से हांडी में ऐड कर दिया है। अब हम इसे ऐसे स्प्रेड कर देंगे और इसे इस तरीके का मिट्टी का ढक्कन होता है उस पर रख करके आटा जो हमने गूँथा था ना, इस तरीके से थोड़ा थोड़ा आटे का पोर्शन लेंगे और इसे सील कर देंगे। तो इसलिए मैंने आपको बोला था ना कि आटा नरम गूँथना है, तब जब आप इसको इस तरीके से नरम आटे से सील करेंगे तो फटाफट से ये सील हो जाता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होता है। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा आटा का पोर्शन लेते हुए मैंने देखिए हांडी को सील कर दिया है। ये देखिए, तो ये हमारा हांडी एकदम परफेक्ट है, पकने के लिए रेडी है। अब हम गैस ऑन कर देंगे और इस पर हांडी को चढ़ा देंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर मटन को हम एक से डेढ़ घंटे तक पकाएंगे। कोई कोई मटन एक ही घंटे में पक जाता है, लेकिन अगर आपका मटन ना पके एक घंटे में तो इसे डेढ़ घंटे तक लो फ्लेम पर छोड़ दीजिए और हर 20 मिनट के गैपिंग पर, यानी कि 20 मिनट के बाद इस तरीके से कपड़े से पकड़ करके ऐसे हांडी को हल्के से हिला दीजिएगा जिससे कि मटन नीचे जले ना। अब मैं आपको क्लियर समझा देती हूँ। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ऊपर के पोर्शन पे नहीं पकड़िएगा, नहीं तो हांडी टूट सकती है। यहाँ बीच में कपड़े से आपको पकड़ना है, उसके बाद हांडी को हिलाना है। वैसे तो इसे लो फ्लेम पर जब हम पकाते हैं तो बिल्कुल भी मटन जलता नहीं है, लेकिन अगर आपके मन में थोड़ा सा भी डर है ना कि नीचे मटन जल जाएगा तो आप कपड़े से बीच में इस तरीके से पकड़िए और 20 मिनट के गैपिंग पर ऐसे हल्के हाथों से हिला दीजिए एक बार।
जिससे कि ऊपर नीचे मटन हो जाएगा और जलेगा नहीं। मैं फिर से आपको एक बार दिखा दे रही हूँ, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो ही रखिएगा और लो फ्लेम पर ही मटन को एक से डेढ़ घंटे तक पकाना है। बीच में बिल्कुल भी गैस का फ्लेम मीडियम या फिर हाई ना करें, लो फ्लेम पर ही हमें मटन को पकाना है। तो एक घंटा हो गया मुझे लो फ्लेम पर मटन को पकाते हुए। अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर दे रही हूँ और इसे दो से तीन मिनट ऐसे ही छोड़ दे रही हूँ। उसके बाद मैं आपको ढक्कन हटाकर दिखाती हूँ। तो गैस का फ्लेम बंद करने के दो से तीन मिनट बाद हम क्या करेंगे, एक नाइफ ले लेंगे और नाइफ के हेल्प से जो आटा को हम लोग सील किए थे ना, इस तरीके से खोलेंगे ऐसे केयरफुली। ये देखिए, तो गैस का फ्लेम बंद करने के तुरंत बाद ही ढक्कन नहीं हटाइएगा, दो मिनट रुक जाइएगा ताकि स्टीम जो है ना इसमें का स्थिर हो जाए, उसके बाद ढक्कन हटाइए। और ये देखिए फ्रेंड्स, वाह, हमारा super duper delicious Champaran handi mutton बन के रेडी है एकदम आसान तरीके से। और ये देखिए मटन देख रहे हैं कितने बढ़िया से कुक हो गया है, है ना। तो बस एक ही घंटा में हमारा मटन बहुत ही अच्छे से कुक हो गया है। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डाल दे रही हूँ और इसे अच्छे से मिला ले रही हूँ। अगर आपको हरा धनिया का फ्लेवर ना पसंद हो तो यहाँ पे हरा धनिया को स्किप कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्याज मटन सारी चीज़ें खूब अच्छे से गल गए हैं। तो बस अब देरी किस बात की, गर्मा गर्मी से सर्व करें। तो देखिए ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है और मिट्टी का जो फ्लेवर इसमें आता है ना, वाह, बहुत अमेजिंग लगता है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से एक बार चंपारण हांडी अहोना मटन बनाकर देखना, आपका मन खुश हो जाएगा। बहुत आसान रेसिपी है और खाने में इसके टेस्ट का कोई जवाब नहीं, बहुत अमेजिंग लगता है ये खाने में। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली बहुत ही एक अमेजिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.